जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Indian Army me Nikli एक और भर्ती के बारे में। तो दोस्तों आप सभी को पता है, आप मेरे चैनल पर डेली देख रहे हैं कि Indian Army में इस समय डेली किसी न किसी एआरओ के अंडर में भर्ती निकल रही है। तो आपके पास में बहुत बड़ा मौका है Indian Army में भर्ती होने का। इस समय दोस्तों मैं मौके की बात इसलिए कर रहा हूँ कि आप सभी को पता है कि कोरोना वायरस के कारण पिछले एक साल से Indian Army में भर्ती नहीं हुई है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि अभी जो भर्तियां निकल रही हैं इनमें जो वैकेंसीज हैं वो बहुत हाई लेवल पे हैं। ठीक है, हाई लेवल का मतलब ये है कि जो वैकेंसीज की संख्या है, नंबर ऑफ वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है, तो आपके लिए इस भर्ती में दोस्तों भर्ती होने का एक सुनहरा मौका है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो से शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपका जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट यानी कि जो आपकी पीएफटी होगी एट रैली साइड पे, वो क्या होगी। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपका 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी। ठीक है, उसके बाद में आपके बीम होंगे जिनके लिए हम पुलअप्स बोलते हैं, उसके बाद में 9 फीट डिच और उसके बाद में आपका जिगजैग बैलेंस होगा। ठीक है, ये चार तरह के टेस्ट आपके लिए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों आपका जो 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा उसमें आपके लिए दो ग्रुप दिए जाएंगे। ठीक है, फर्स्ट ग्रुप का टाइमिंग होगी दोस्तों 5 मिनट 30 सेकंड तक और सेकंड ग्रुप की टाइमिंग होगी 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक। ठीक है, उसके बाद में आपको बता दें दोस्तों कि अगर आप 5 मिनट 30 सेकंड में इस रनिंग के लिए पास कर लेते हैं तो आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे और अगर आप 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक आप इस रनिंग को पास करते हैं तो आपको 48 मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों आपका सेकंड टेस्ट होगा पुलअप्स का, तो पुलअप्स लगवाए जाएंगे आपसे 10। मैं आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं दोस्तों कि आपके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है कि अगर आप पे पुलअप्स नहीं लगती हैं तो आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर दोस्तों जो एआरओ के अंडर में भर्ती होती है उसमें आप 6 पुलअप्स में पास हो जाते हैं। बस फ़र्क इतना होता है कि आपके जो मार्क्स होते हैं फिजिकल के वो कम हो जाते हैं। ठीक है, आप सभी को पता है कि Indian Army में जो फिजिकल होता है दोस्तों वो 100 नंबर का होता है और जीडी के लिए ये फिजिकल बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि दोस्तों जीडी की जो मेरिट लिस्ट बनती है उसमें ये फिजिकल के नंबर भी जोड़े जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप 10 पुलअप्स लगाएंगे तो आपको 40 मार्क्स, 9 पुलअप्स लगाएंगे तो आपको 33 मार्क्स, 8 पुलअप्स लगाएंगे तो आपको 27 मार्क्स और अगर आप 7 पुलअप्स लगाएंगे तो आपको 21 मार्क्स और 6 पुलअप्स में आपके लिए 16 मार्क्स दिए जाएंगे।
दोस्तों मैं आपके लिए फिजिकल की बात इसलिए पहले बता रहा हूँ क्योंकि आपके सबसे ज़्यादा भर्ती होने में जो आपके लिए सहायक है वो फिजिकल ही है। अगर आप फिजिकल में अच्छा करेंगे तो आपके लिए जो रिटन एग्जाम में मेरिट बनेगी वो आपकी बहुत ही अच्छी होगी, ठीक है। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। ये भर्ती कहाँ पर निकली हुई है, कब भर्ती होनी है, इस भर्ती के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से कब तक चलेंगे, पूरी की पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और वीडियो देखने के बाद में अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें, ठीक है। दो फिजिकल हो गए आपके। उसके बाद में आया दोस्तों आपका नाइन फीट डिच और जिग जैग बैलेंस, ठीक है। तो आपका नौ फीट का जो गड्ढा होता है वो आपको कूदना होगा और जिग जैग बैलेंस आपके लिए पास होना जरूरी है, ठीक है। तो ये आपके चार तरह के फिजिकल होंगे, running, pullups, zig zag balance और नाइन फीट डिच, ठीक है। आर्मी में बस इतना सा ही फिजिकल होता है, ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी हम आपके लिए बताते हैं दोस्तों कि इस भर्ती के जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे वो कब से शुरू होंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूं कि इस भर्ती में कौन-कौन सी ट्रेड्स की भर्ती निकली हुई है वो आपको मैं बता दूं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सोल्जर जनरल ड्यूटी सबसे ऊपर है, तो सोल्जर जनरल ड्यूटी, उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल, उसके बाद में सोल्जर ट्रेड्समैन, ठीक है, और उसके बाद में आपकी सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ और एट्थ पास दोनों के लिए ही भर्ती यहाँ पर निकली हुई है। मतलब soldier general duty, soldier technical और ट्रेड्समैन, यहाँ पर दोस्तों तीन ट्रेड्स की भर्ती आपके लिए निकली हुई है। अभी मैं आपके लिए ये बता दूं कि आप कौन से ट्रेड में भर्ती होना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, तो उस ट्रेड में अप्लाई करने के लिए जो आपकी एजुकेशन क्यू आर, हाइट और जो भी आपका फिजिकल या फिर आपकी चेस्ट जो भी ली जाती है वो मैं आपके लिए डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेते हैं दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी। तो अगर आप सोल्जर जनरल ड्यूटी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होनी चाहिए और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होना अनिवार्य है। यहाँ पर दोस्तों बता दें कि आपकी जो हाइट ली जाएगी वो बहुत ही कम ली जा रही है। यहाँ पे दोस्तों आपकी हाइट केवल 160 सेंटीमीटर ली जा रही है फॉर जनरल ड्यूटी, यानी कि जीडी के लिए आपकी जो हाइट है वो 160 सेंटीमीटर ली जा रही है। अब यहाँ पर आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि आप लोग ये बोलने लगते हैं कि सर हाइट 160 सेंटीमीटर कैसे ले सकते हैं, आर्मी में तो हाइट 170 सेंटीमीटर लेते हैं। तो पूरी की पूरी जानकारी दूंगा आपके लिए, आप वीडियो को बस लास्ट तक देखते रहें, ठीक है। उसके बाद में आपको जो चेस्ट है वो आपका 77 सेंटीमीटर और इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको क्लास टेंथ पास होना चाहिए विद 45% मार्क्स और आपके किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। अभी दोस्तों मैं आपको हाइट के बारे में बता दूं कि आप सभी को पता है मेरे चैनल पर एक वीडियो ऑलरेडी भी है जिसमें मैंने आप सभी को इंडिया के कौन से स्टेट में कितनी हाइट ली जाती है वो पूरा का पूरा डिटेल में बताया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं, ठीक है।
जिससे होगा कि कि आपको क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर जो 160 सेंटीमीटर हाइट ली जा रही है वो कैसे ली जा रही है, ठीक है। उसके बाद में आती है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल। तो सोल्जर टेक्निकल की भर्ती के लिए आपको साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में होना चाहिए। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना अनिवार्य है। यहाँ पर दोस्तों Soldier GD से सोल्जर टेक्निकल की हाइट में आपको तीन सेंटीमीटर की छूट और मिलती है और यहाँ पर जो आपकी हाइट ली जाएगी वो one fifty centi sorry one fifty seven centimetre ली जाएगी। चेस्ट आपका सेम होगा दोस्तों 77 सेंटीमीटर और आपके लिए इस भर्ती में अप्लाई करने को क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए with physics sorry physics chemistry और मैथ एंड इंग्लिश। टोटल आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास और एट पास की, ठीक है। तो इन दोनों में दोस्तों केवल इतना ही अंतर होता है, बाकी सब कुछ सेम होता है कि आपकी जो सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास की वैकेंसीज होती हैं वो केवल हाउसकीपर और मेस कीपर के लिए ही होती हैं, जैसे कि यहाँ पर मेंशन भी किया गया है, ठीक है। उसके बाद में बाकी जो ट्रेड्स की भर्ती होती है वो आप अगर ट्रेड्समैन में भी भर्ती होना चाहते हैं तो आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास मिनिमम ली जाती है। तो दोनों ही भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट है सेम है, साढ़े सत्रह से तेईस साल। डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से और एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी 160 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर। बस फ़र्क इतना है कि टेंथ पास के लिए आपके लिए क्लास टेंथ सिंपल पास होना चाहिए और अगर आप सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास की भर्ती देख रहे हैं तो आपको क्लास एट पास भी हैं, तब भी आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अभी आपको बता दूं कि इस भर्ती के जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे वो कब से कब तक शुरू होंगे। तो इस भर्ती के जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है दोस्तों वो आपके 6 फरवरी 2021 से 19 सॉरी ये जो आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे दोस्तों वो 25 दिसंबर 2020 से और 23 जनवरी 2021 के बीच में होंगे और ये आपकी जो भर्ती है वो 6 फरवरी 2021 से 19 फरवरी 2021 के बीच में मरियानी में होगी, ठीक है। अब दोस्तों आपके लिए बता दूं कि अगर आप कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों दस डिस्ट्रिक्ट दस डिस्ट्रिक्ट्स के जो कैंडिडेट्स होंगे वो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। उसमें है दोस्तों अपर आसाम, जिसमें आएंगे कि जोरहाट, मजौली, तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, गोलाघाट, शिवसागर, उसके बाद में चराडियो, धीमाजी और और नॉर्थ लखीमपुर एंड करबी, ठीक है। उसके बाद में अलोंग। इन दस डिस्ट्रिक्ट दस डिस्ट्रिक्ट्स के अगर आप रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों आपको बता दें कि ये जो भर्ती है वो जोरहाट ए आर ओ की तरफ से निकाली गई है। जोरहाट है दोस्तों आसाम में, और ये जो भर्ती है वो 6 फरवरी 2021 से 19 फरवरी 2021 के बीच में होनी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। ए टू जेड जानकारी हम इस भर्ती से संबंधित आपको दे चुके हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। आपके लिए एक बार इस भर्ती की लोकेशन और बता दूंगी। जो भर्ती है वो दोस्तों मरियानी आसाम में होनी है, 6 फरवरी 2021 से 19 मार्च दो हज़ार उन्नीस फरवरी 2021 के बीच में है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।